Welcome to day two of NEET in 140 days. क्या हाल चाल है आपके? सबसे पहले बता दो आवाज सबको सही से आ रही है या नहीं आ रही, and then we will get started with lesson 1 on electric charges and fields. Chapter number 1 आपकी 12वीं क्लास का आज उसका लेक्चर नंबर 1 करने वाले हैं। फटाफट बता दो। चलिए, आवाज आ रही है सबको बढ़िया से? How is everybody doing? How is the जोश? हमें निकालना है नीट इन मात्र 140 डेज, राइट? ये हमने एक प्रण ले लिया है। आज है लेक्चर, आज है बेसिकली डे नंबर 2। तो जिन जिन बच्चों ने कल का डे मिस किया, चलो कोई दिक्कत नहीं है, राइट? बट आज से हमारे प्योर एकेडमिक सेशंस हो चुके हैं स्टार्ट, ठीक है? क्या हाल चाल है? Hello hello hello, sorry guys for being a little late, थोड़ा सा लेट हो गए, राइट? और मैं दूसरा आपको ये भी बता दूं, इस सीरीज में नीट इन 140 डेज हम स्टार्टिंग से सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं। जो जो चैप्टर्स क्लास 11th के ऑलरेडी हमने डिटेल्ड में करा दिए हैं उनका हम वन शॉट लेकर आएंगे इस सीरीज में। मतलब जो आपका यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स है, जो आपका, अ, काइनेमेटिक्स है, उन सब के वन शॉट्स हो जाएंगे। प्लस जो जो चैप्टर्स अभी तक हमने स्टार्ट भी नहीं किए उनको मोस्ट इलेबोरेट मैनर में पढ़ाया जाएगा, राइट? तो जैसे अभी electric charges and fields हमने नहीं करवाया तो ये पूरा 5 से 6 लेक्चर्स में कवर किया जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि it is not just a crash course, crash course type series, इसमें लिटरली पूरे चैप्टर्स डिटेल्ड में पढ़ाए जाएंगे, ठीक है दोस्त। चलिए, लॉज ऑफ मोशन का स्केड्यूल हमने मंडे को कर रखा है। लॉज ऑफ मोशन मंडे को होगा आपका स्टार्ट, राइट? तो तब आप देख लीजिएगा, राइट? संडे को आपको स्ट्रीम दिख जाएगी, ठीक है बॉस। चलिए, shall we get started? Start करते हैं दोस्त। मेरा नाम है Chandan Ganotra, I come with 7 years of experience in teaching for NEET physics. और चलिए दोस्त, शुरुआत करते हैं एक नए से चैप्टर की, electric charges and fields. 12th class का फर्स्ट चैप्टर है, प्यारा सा सिंपल सा चैप्टर है। ये चैप्टर अगर आपने मिस किया तो जो अगला चैप्टर है आपका पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, उसमें दिक्कत होगी। फिर आगे करंट इलेक्ट्रिसिटी में फील नहीं आएगी, राइट? तो 12th अगर आप अभी से भी स्टार्ट कर रहे हो, इन लेक्चर्स के माध्यम से भी आप 12th स्टार्ट कर रहे हो, मैं इतना आपको कमिट कर सकता हूं कि नीट में तो आपके 150 प्लस आएंगे ही आएंगे। 12th अगर आपने अच्छे से फॉलो कर ली तो बोर्ड्स में भी आपका अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। हेलो हेलो हेलो, सब कवर होगा, सब कवर होगा, everything will be covered. But मैं ये बता रहा हूं कि आज वाला lecture is not a one shot lecture. इस सीरीज में नीट इन 140 डेज में हमारी प्रायोरिटी वन शॉट्स करके सिलेबस को फटाफट कंप्लीट करने की नहीं है। हमारी प्रायोरिटी है कि 140 दिन, जो कि बहुत टाइम होता है, मतलब टिल अबाउट जनवरी एंड तक आपका पूरा physics सिलेबस डिटेल्ड में कवर करा दिया जाए फ्री में यूट्यूब पर, राइट? तो जो जो बच्चे इन सारे डेज को फॉलो करोगे, अपार्ट फ्रॉम जो आपके करंट चैप्टर्स चल रहे हैं आपके, आ, मतलब आपके स्कूल में या कहीं पर भी, वो तो आप फॉलो कर ही लीजिए, but please follow this series. इससे आपका 140 डेज में पूरा नीट का physics का रिवीजन अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। चलिए बिल्कुल सब कुछ कवर होगा। चलिए दोस्तों, लेट अस गेट स्टार्टेड। तो हमारा एम यही आपको पता ही है कि हमें नीट फोड़ना है 140 दिनों में। तो सितंबर में हमने स्टार्ट करी थी, कल स्टार्ट करी थी, कल डे 1 था और आज इस सीरीज का डे 2 है। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया, और, अ, लास्ट में आप 100% सब्सक्राइब करके जाओगे क्योंकि आपको बहुत मजा आने वाला है इस सेशन में। विजुअलाइजेशन ट्रिक्स भी होने वाली हैं और आपको पूरा अच्छे से समझ आने वाला है Electric Charges, जो कि आज का हमारा एजेंडा है। ठीक है दोस्त, आज है डे नंबर 2, राइट। तो हमारा स्केड-, अ, स्केड्यूल जिन जिन बच्चों को नहीं पता, 11 A M we take 11th के क्लासेस और 1 P M we take 12th के classes, alternate days, Monday Wednesday Friday, Tuesday Thursday Saturday, पूरे हफ्ते में 6 क्लासेस इस सीरीज में आपकी होंगी। चलिए दोस्त स्टार्ट करें। चलिए let us now get started. चलिए बॉस, तो Electric Charges and fields में बेसिकली 5 चीजें आपको पढ़नी है, 5 इसके सब टॉपिक्स हैं, तो मिनिमम 5 लेक्चर्स तो लगेंगे ही, ज्यादा भी लग सकते हैं, 6 या 7, बहुत ज्यादा भी नहीं लगाएँगे, राइट। आपको सारी चीजें 5 बेस्ट डिटेल्ड लेक्चर में विद क्वेश्चंस, जी हाँ दोस्तों, डीसी पांडे के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी मैं आपको साथ में कराता चलूँगा, राइट। जो भी आपकी अच्छी रेफरेंस बुक है सबके क्वेश्चंस में मिलाकर कराता चला जाऊँगा। तो अगर आपने ये लेक्चर भी ध्यान से फॉलो कर लिया, इसकी PDF भी डाउनलोड करके यही सवाल फिर से कर लिए, आपकी एंड टू एंड दोस्त बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होने वाली है। ठीक है, चलिए good afternoon, good afternoon my dear friends. चलिए तो क्या-क्या टॉपिक आपको इस चैप्टर में पढ़ना है एक बार समझ लीजिए। सबसे पहले जो आज हमें पढ़ना है वो है Electric Charges, कि भैया Electric Charge होता क्या है, right. What are conductors and insulators, what are the methods of charging, right, quantization of charge क्या होता है, चार्ज की बेसिक प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ये आज की क्लास का एजेंडा है। फिर हम क्या करेंगे, कूलम्स लॉ पढ़ेंगे, फिर electric field पढ़ेंगे, फिर इलेक्ट्रिक डाइपोल पढ़ेंगे और लास्ट में इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो कि गॉस लॉ वगैरह भी है वो सब पढ़ेंगे। तो ये 5 चीजें मोस्टली आपके पूरे चैप्टर को समराइज करती हैं। ठीक है दोस्त, ये हमें पढ़ना है। PDF कब मिलेगी दोस्त? कल मैंने, अ, शाम को इवनिंग में टेलीग्राम पर भेज दी थी जो भी पेंडिंग PDF थी, तो एक बार TELEGRAM GROUP आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिख जाएगा, VEDANTU NEET MADE EJEE का TELEGRAM GROUP, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए and, uh, it would be clear to you. ठीक है, आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है, मिल जाएगी आपको वहाँ से। चलिए तो दोस्त let us now get started. Electric charge क्या होता है बताओ भैया, what do you mean by electric charges, what is an electric charge? आपने कहीं ना कहीं पढ़ रखा होगा कि भैया इसको Electric Charge यहां पर फ्लो कर रहा है, करंट में आपने पढ़ रखा होगा कि चार्ज फ्लो कर रहा है। चार्ज होता क्या है?
चार्ज क्या होता है? Electric charge can be defined as an intrinsic property. अब इंट्रिंसिक एक नया वर्ड आ गया। इंट्रिंसिक का क्या मतलब है? जैसे मास उसकी खुद की प्रॉपर्टी होती है, मास किसी भी पार्टिकल की खुद की प्रॉपर्टी होती है, इसी तरह से चार्ज भी खुद की ही प्रॉपर्टी होती है, इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है किसी भी मटेरियल की। ठीक है दोस्त, charge is an intrinsic property of any material. Intrinsic property of elementary particle of matter which give rise to electrical force between various object. Electrical force, अब इसको ऐसा समझो दोस्त, मास आपने पढ़ रखा है, अब आप चार्ज पढ़ोगे। मास की वजह से एक कौन सी फील्ड डेवलप होती है, किसी को पता है? मास की वजह से कौन सी फील्ड डेवलप होती है? Gravitational field. इसी तरह से ऐसे समझ लो कि भैया जो चार्ज है, right, that is yet another intrinsic property like mass is, यहां इसकी वजह से एक इलेक्ट्रिकल फील्ड डेवलप होती है। इसी इलेक्ट्रिकल फील्ड की वजह से दो पार्टिकल्स के बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स डेवलप होता है। तो मतलब ये फाउंडेशन हो गया, ठीक है, चार्ज एक फाउंडेशन हो गया। चार्ज के बिना भैया करंट इलेक्ट्रिसिटी कैसे पढ़ेंगे? करंट इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है? Movement of charge. तो भैया जब चार्ज ही नहीं पढ़ोगे तो मूवमेंट ऑफ चार्ज कैसे समझ आएगा? So that is why second chapter को पढ़ने की गलती मत करना ये चैप्टर करे बिना, ठीक है। जो बच्चे बोलते हैं सर सेकंड चैप्टर हमें अच्छे से समझ नहीं आता, राइट, हमें electric potential, potential difference, capacitance समझ नहीं आता, रीजन यही है क्योंकि आपने ये फील्ड से समझा ही नहीं, आपको चार्ज पता ही नहीं है क्या है। चार्ज भैया एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है किसी भी मटेरियल की जो क्या राइज करता है, इलेक्ट्रिकल फोर्स। दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो इलेक्ट्रिकल फोर्स है वो चार्ज की वजह से है। कहने का सीधा सीधा ये मतलब है दोस्त कि अगर मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज है, ये आपस में अट्रैक्ट होते हैं। किसी साइंटिस्ट ने देखा ये आपस में अट्रैक्ट होते हैं। अब ये क्यों अट्रैक्ट होते हैं? इस क्यों का आंसर चार्ज की वजह से आया, ठीक है। ये क्यों अट्रैक्ट होते हैं? Because of charge. आ रही है बात समझ? जैसा अगर सन और अर्थ अट्रैक्ट होते हैं, क्यों का आंसर आया? ग्रेविटी, राइट। अब ये ग्रेविटी भी क्यों हुई? दोनों के मास की वजह से, राइट। इसी तरह से यहां पर मास रिस्पॉन्सिबल था, यहां पर चार्ज रिस्पॉन्सिबल है। बोलो चमका के नहीं चमका? सबको समझ आ रहा है? ठीक है, बहुत सही, चमका सर, ठीक है, चमकना भी चाहिए, ठीक है, चार्ज पढ़ रहे हैं तो, तो बिल्कुल चमकना चाहिए। चलिए, it is represented by Q. अब चार्ज को ना हम कैपिटल क्यू से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं, स्मॉल क्यू से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं। चार्ज को कैपिटल क्यू से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं और स्मॉल क्यू से भी कर सकते हैं। The SI unit of charge is coulomb.
Capital C. SI unit of charge क्या है दोस्त? कूलम। लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, हर चीज क्लियर हो जाएगी। जिन जिन चीजों को मैं डब्बों के अंदर बना रहा हूं, कृपया वो चीजें अपने हैंड रिटन नोट्स में उतार लीजिए। आपको लिटरली यहां पर जो जो मैं बोल रहा हूं वो आपको हैंड रिटन नोट्स में क्लास के साथ साथ लिखते चल, चलना है, तभी तो मजा आएगा दोस्त, ठीक है। अब proton has a positive charge plus E and electron has a negative charge minus E. एक चीज आपको याद करनी है दोस्त कि जो इलेक्ट्रॉन है उसके अंदर चार्ज होता है minus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. Coulomb क्या है भैया? SI unit of charge, capital C से रिप्रेजेंट करते हैं। तो भैया इलेक्ट्रॉन कर, इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है माइनस दिस, प्रोटॉन पर चार्ज है माइनस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ई, ठीक है, ये खाली, ठीक है, ये वाला, आ रही है बात समझ? तो प्रोटॉन पर चार्ज हो जाएगा प्लस ई, आ रही है बात समझ, प्लस ई। तो प्रोटॉन पर चार्ज है दोस्त प्लस ई और इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है माइनस ई, वेयर ई की value is the magnitude of charge on electron, that is 1.6 into 10 raised to the power minus 19 coulomb, ठीक है। चलिए क्लियर है दोस्त, बहुत ही सिंपल, राइट। तो इस स्लाइड में से अगर कोई बोले कि सर हमें क्या चीज नोट कर लूं जो मुझे 100% नोट करनी है, कि भैया ई की वैल्यू होती है 1.6 into 10 raised to the power minus 19 coulomb. Proton पर चार्ज होता है प्लस ई, इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है माइनस ई, स्वाहा। क्लियर है, बहुत सिंपल, राइट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है regarding the electric charge, right. अब कुछ कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, जिस पर हमेशा सवाल पूछा जाएगा, राइट, कहीं ना कहीं तोड़ मरोड़ के इस पर सवाल पूछा जाएगा। अब समझो, सबसे पहला, like charges repel each other, unlike charges attract each other. क्या कोई बच्चा क्लास में ऐसा है जिसको ये फर्स्ट पॉइंट नहीं पता? भैया आपके पास दो पॉजिटिव पॉजिटिव चिपका दिए तो ये क्या बोलेंगे? भागो, ठीक है, ये दूर भागेंगे। अगर आपने एक नेगेटिव और नेगेटिव साथ में रख दिए तो ये भी दूर भागेंगे, राइट। और अगर आपने एक पॉजिटिव और नेगेटिव, एक नेगेटिव आपने साथ में रख दिए तो क्या हो जाएगा? दे विल गेट अट्रैक्टेड, ठीक है। Like charges repel, unlike charges attract, ठीक है, नोटेड सर, परफेक्ट, बहुत सिंपल, राइट। चलिए सेकंड पॉइंट क्या बोलता है हमारे को, the property which differentiates two kinds of charge is called a polarity of charge. अब दो अलग-अलग चार्ज को क्या चेंज कर रहा है? उसकी पोलैरिटी, उसका साइन। मैंने क्या बोला कि भैया एक पर प्लस ई है, एक पर माइनस ई है, तो चेंज क्या हुआ? उसकी पोलैरिटी, उसका sign. If an object possesses an electrical charge then it is said to be electrified और चार्ज्ड।
When the net charge is zero it is called neutral, right? Neutral जैसे न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन इज न्यूट्रल। एकदम बेसिक चीजें बताई जा रही हैं, ठीक है, ताकि आपका एक फाउंडेशन क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए एकदम बेसिक चीज है, अगर किसी पर आपके पास अगर चार्ज हो गया किसी ऑब्जेक्ट पर तो उसको इलेक्ट्रीफाइड या चार्ज्ड बोल देते हैं। अगर किसी पर चार्ज नहीं है, ये नेट चार्ज की बात की जा रही है, ध्यान देना, नेट चार्ज की बात, अगर नेट चार्ज नहीं है तो वो न्यूट्रल है, राइट। अब नेट चार्ज वर्ड मैंने क्यों बोला, ध्यान दो भैया, इनडायरेक्टली आपने पता है कि भैया अगर ये यहां पर मैंने कोई भी ले लिया एक ऑब्जेक्ट, तो भैया ऑब्जेक्ट बना कैसे, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन से, तो चार्ज तो हर ऑब्जेक्ट के पास है। मैं नेट चार्ज की बात कर रहा हूं कि क्या इसके अंदर कुछ एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं या नहीं, इसकी बात की जा रही है, ठीक है। चलिए इसके अंदर कुछ नहीं लिखना वैसे, ठीक है, सिंपल है, सारी चीजें स्लाइड पर लिख दी गई हैं। Third, the charge is a scalar quantity. जैसे मैंने स्केलर क्वांटिटी सुना, मेरी आधी तकलीफ कम हो गई, क्योंकि यार Physics में क्या होता है ना, जैसे ही वेक्टर आ गया तो आप दो चीजों को ऐड भी नहीं कर सकते, बीच में एंगल आ जाता है, आई जे के, दिमाग खराब हो जाता है। सही बात है कि नहीं? जैसे ही आपने स्केलर सुना तो मन को संतुष्टि मिली कि अगर एक बॉडी पर प्लस टू चार्ज है, टू कूलम, एक पर माइनस वन कूलम चार्ज है, एक पर फाइव कूलम चार्ज है, और बोला कि भैया तीनों को ऐड करना है, ठीक है, तीनों में, तीनों को बड-, डब्बे में बंद करके बताओ नेट चार्ज कितना है, तो आप क्या करोगे, आप इसके अंदर सीधा सीधा बेसिकली क्या कर सकते हो, two minus one plus five, right, तो ये कितना हो जाएगा, सेवन माइनस वन सिक्स कूलम। तो ये अच्छी बात है, charge is a scalar quantity, या स्केलर क्वांटिटी सुनते ही आप सारे बेसिक ऑपरेशंस इस पर कर सकते हो। इसका मैग्नीट्यूड होता है but it does not have any direction. Charge का मैग्नीट्यूड है पर इसकी कोई डायरेक्शन नहीं है। It can be of two types, positive charge और नेगेटिव चार्ज, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज जो प्रोटॉन्स पर होता है, नेगेटिव चार्ज जो इलेक्ट्रॉन्स पर होता है। When some electrons are removed from the atom, it acquires a positive charge. अब ये बहुत अच्छी बात है, समझो इस बात को। अगर मैंने बोला कि एक ऑब्जेक्ट को भैया नेगेटिव चार्ज करो, नेगेटिव चार्ज करो, नेगेटिव चार्ज करो भैया इसको, तो आप क्या बोलोगे, अच्छा नेगेटिव करना है तो नेगेटिव के कैरियर्स कौन से हैं, इलेक्ट्रॉन, तो भैया इलेक्ट्रॉन को इसमें भेज दूंगा। एक ऑब्जेक्ट को आपको नेगेटिव चार्ज करना है तो क्या करोगे, उसके अंदर नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रॉन्स भर दोगे, तो क्या हो जाएगा, excess of electrons, negative charge. अब एक दूसरा कंसेप्शन ये आता है, कोई बोले कि अगर एक ऑब्जेक्ट को मुझे पॉजिटिव चार्ज करना है, पॉजिटिव चार्ज करना है, तो अब मैं क्या करूंगा। अब कोई बोलेगा आप में से, शायद, शायद ही कोई बोलेगा, बट अगर किसी ने बोला सर इसके अंदर ना हम प्रोटॉन्स ऐड कर देंगे तो ये पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। बताओ इसमें क्या गलती है, बताओ इस पूरे फंडे में क्या गलती है। इलेक्ट्रॉन वाला तो सही है, There is no problem in electron, but proton वाले में गलती है। बताओ, कोई बताना चाहेगा क्या गलती है? To all the students watching the session, anybody would like to tell? Electron वाला तो सही है, सही बात है, एक ऑब्जेक्ट को नेगेटिव चार्ज करना है तो इलेक्ट्रॉन्स उसके अंदर भेज दिए, पॉजिटिव चार्ज करना है तो प्रोटॉन्स नहीं भेजे। क्योंकि भैया, क्योंकि भैया होता क्या है, आप इलेक्ट्रॉन का स्ट्रक्चर समझो। इलेक्ट्रॉन के जो स्ट्रक्चर के अंदर, जो यहां पर न्यूक्लियस के अंदर भैया प्रोटॉन आपस में चिपके बैठे हैं, despite being positively charged they are still stuck together. सोच रहे हो कोई तगड़ा फोर्स होगा ना जो इनको आपस में बांधे हुए है। पॉजिटिव है सब, पॉजिटिव हैं, चाहते तो रिपेल हो जाते, बट फिर भी इसके ऊपर कोई तो ऐसी चीज है कि सब बैठे हैं यहां पर। तो क्या है भैया यहां पर, मान लीजिए आप एक क्लास में हो, क्लास के सबसे शरारती बच्चे भी एकदम शांत बैठे हैं, तो कोई तो फोर्स होगा, हो सकता है प्रिंसिपल क्लास के अंदर हो, कुछ तो एक्सटर्नल फोर्स होगा ना भैया। तो यहां पर फोर्स क्या है, न्यूक्लियर फोर्स। वो न्यूक्लियर फोर्स से अंदर बंधे बैठे हैं, तो वो पार्टिसिपेट ही नहीं करते। इलेक्ट्रॉन भैया बाहर पार्टिसिपेट करते हैं, प्रोटॉन्स पार्टिसिपेट ही नहीं करते, ठीक है। तो protons can't move, electrons are the ones that are moving from here and there. तो प्रोटॉन्स तो मूव ही नहीं कर रहे, तो अब होगा क्या, अब इसको मुझे पॉजिटिव चार्ज करना है, तो मैं ये तभी कर सकता हूं कि भैया अब प्रोटॉन तो आ नहीं सकते, तो अगर यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएं, इसके अंदर कुछ इलेक्ट्रॉन्स थे वो बाहर निकल जाएं, अब नेट यहां पर पॉजिटिव आ जाएगा। आ गई बात समझ? इलेक्ट्रॉन एंटर करे तो नेगेटिव, बाहर जाएं तो पॉजिटिव, ठीक है, न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। चलिए क्लियर है दोस्त? चलिए अब इस लाइन का मतलब समझ आ गया सबको। It acquires a positive charge when some electrons are removed from an atom, it acquires the positive charge, and electrons are added, it acquires a negative charge. सबको क्लियर हो गया? बेसिक सी बात। चलिए अगला, charge can be transferred from one body to another. Transfer तो कर ही रहे हैं ना, राइट? अभी हम पढ़ेंगे चार्ज कैसे ट्रांसफर करेंगे, कंडक्शन, इंडक्शन, राइट, ये सब अभी हम पढ़ेंगे, right? But they can be transferred. Charge is an invariant, it does not depend upon velocity of particle. बहुत अच्छा बात है। अब बताओ मास इनवेरिएंट होता है कि नहीं? कोई कमेंट सेक्शन में बताना चाहेगा? इज मास इनवेरिएंट? कहने का क्या मतलब है, क्या मास वेलोसिटी पर डिपेंड करता है? बिल्कुल करता है। मास चेंजेस विद वेलोसिटी। अगर हो सके तो लेक्चर के बाद में कमेंट सेक्शन में पक्का बताना what is the formula that tells how much velocity is change with mass, बताना, ठीक है। But mass depends upon velocity where the charge is invariant. ये वेलोसिटी पर डिपेंड ही नहीं करता। कोई अगर लाइट की स्पीड से भी चले with a plus Q coulomb plus C coulomb, तो उस पर प्लस सी ही रहेगा, राइट, ना बढ़ेगा ना घटेगा।
ठीक है, क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़े, let's move to the next thing. अगला प्रॉपर्टी क्या बोलता है? The charge of a particle at rest produces electrical field. अगर कोई चार्ज रेस्ट पर है तो वो electrical field प्रोड्यूस करता है। मैंने यहां पर एक चार्ज लिख दिया 1 कूलम, तो वो अपने आसपास एक electrical field प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, अपने आसपास एक electrical field प्रोड्यूस करेगा। A charge particle with unaccelerated motion, अगर अनएसेलरेटेड मोशन है मतलब उसके अंदर यूनिफॉर्म वेलोसिटी से अगर एक चार्ज पार्टिकल को धक्का दिया तो अब इसके अंदर इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड होगा। इस पर ना डायरेक्ट NEET में सवाल आ रखा है, लिख लो ध्यान से प्लीज, इस पॉइंट को अपने नोट्स में डाल लीजिए दोस्त। डायरेक्ट इस पर NEET में एक बार सवाल आ रखा है, डायरेक्ट का डायरेक्ट, राइट, कि मतलब कहां पर इलेक्ट्रिक होगा, कहां पर टिक मार्क वाला था। ठीक है, मतलब एक डब्बा बना हुआ था कि हाँ इसमें रेस्ट पर ये भी होता है, ये भी होता है, अनएसेलरेटेड में लिख लीजिए। ठीक है, ऐसी छोटी छोटी चीजें, ऐसी छोटी छोटी चीजों से NEET में सवाल बन रहे हैं। ठीक है, तभी मैंने यहां पर सारी चीजें उतार दी हैं, आपको मैं बताता रहूंगा क्या आपको नोट्स में लिखना है। This is an important one, literally उतार लीजिए। अगर एक रेस्ट पर चार्ज है तो उस पर electric field होगी। अगर एक चार्ज यूनिफॉर्मली एसेलरेटेड मोशन में जा रहा है, मतलब अगर उसकी वेलोसिटी, सॉरी अनएसेलरेटेड, uh, मोशन है, मतलब with an unaccelerated motion, acceleration नहीं है, मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो उस पे बस इले-, उस पे electric field भी होगी, मैग्नेटिक फील्ड भी होगी, बट उस वो एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा। और अगर एक पार्टिकल एसेलरेटेड है, एक चार्ज पार्टिकल एसेलरेटेड है, मतलब वेलोसिटी टाइम के साथ साथ चेंज हो रही है, तो वो electric field, magnetic field also radiates energy in the form of electromagnetic wave, EM wave, electromagnetic wave. आ गई बात समझ? तो आपको क्या नोट करना है यहां से कि भैया अगर मेरे पास एक चार्ज है, ठीक है, और यहां पर क्या लिख रखा है, electric field, magnetic field, electromagnetic field. ठीक है, अगर चार्ज रेस्ट पर है तो ये electric field होगा, मैग्नेटिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं होगा। अगर चार्ज पार्टिकल नॉन एसेलरेटेड है, नॉन एसेलरेटेड है तो electric field, magnetic field, electromagnetic field नहीं होगा। अगर एक चार्ज पार्टिकल एसेलरेटेड है तो इलेक्ट्रिक, मैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। आ गई सबको बात समझ? बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ इसी तरह से इस पर सवाल आ रखा है पहले से, तो ये नोट कर लीजिए, ये डब्बे में लगाकर नोट कर लीजिए। सबको चमका?
बताओ बताओ बताओ, क्लियर हो गया? चलिए गाइज अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक तो एटलीस्ट कर दीजिए ना, तभी हमें समझ आएगा कि आपको समझ आया कि नहीं। चलिए अगला, कई बार ना कूलम और ईएसयू, ईएसयू क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट फॉर चार्ज, इसमें रिलेशन पूछ लिया जाता है, बहुत रेयर है बट आपको पता होना चाहिए, जनरली दे भी देते हैं। तो 1 coulomb is 3 into ten raised to power nine ESU, right, and that is equal to one by ten EMU, ठीक है। और, uh, in CGS it is stat coulomb, right. ये कन्वर्जन्स है, नोट में लिख लीजिए, जैसे जैसे क्वेश्चंस आते हैं आपको लगेगा कि सर इतना थो-, थोड़ा, थोड़ा मतलब रटवाना चाहिए, मैं रटवा नहीं रहा, ये कुछ कुछ चीजें हैं ना, पॉइंट्स जो कि आपकी अच्छी थ्योरेटिकल बुक्स में मेंशन्ड होते हैं, वो आपको उतार लेने चाहिए, क्योंकि कई बार ना लिटरली, क्योंकि देखो आप नीट का एग्जाम दे रहे हो, जेई एडवांस में फिर भी मैं बोल सकता हूं कि चलो जेई वाले स्टूडेंट्स के लिए उतना रेलेवेंट नहीं हो सकता, बट नीट में कई बार आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आ रखे हैं physics से डायरेक्ट डायरेक्ट, तो आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। सर सेकंड पॉइंट रिपीट कर दो, सेकंड पॉइंट कौन सा? सेकंड पॉइंट रिपीट कर दो, ये वाला charge is a scalar quantity वाला पॉइंट। चार्ज, वॉइस स्लो है सर, वॉइस स्लो आ रही है क्या? एक सेकेंड, नहीं यार वॉइस तो सही आ रही है। देखो सेकंड पॉइंट, ये वाला सेकंड बोल रहे हो क्या? ये, ये वाला पॉइंट, ये सेकंड पॉइंट, वॉइस सही है वो दोस्त, मैंने अप-, अपने लैपटॉप पे अभी चेक किया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला, द नेक्स्ट इज द नेक्स्ट, ये वाला अगर सेकंड पॉइंट बोल रहे हो, ये बस कूलम और ईएसयू में रिलेशन है, 1 coulomb is equal to 3 into ten raise power nine ESU, बस ये याद करना है, ठीक है। रिलेशन बताया गया, ईएसयू क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट ऑफ चार्ज, ठीक है, हमें कूलम से ही ज्यादा मतलब रहेगा। नो वॉइस क्लियर है ना? चलिए अगला पॉइंट क्या है? The dimensional formula of charge is A into T. अब ये कहां से आया? Dimensional formula of charge is A into T. आप सबको पता है current is equal to charge divided by time. ये हम करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ेंगे, बट ये फॉर्मूला आपको 10वीं से भी आता होगा, right? Charge, current is equal to charge divided by time. तो यहां से मैं दोस्त क्या लिख सकता हूं? Q is equal to I into T. तो डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? A into T, where A is ampere, T is time, ठीक है। तो डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा दोस्त? A into T. कई बार I into T भी लिख लेते हैं, ठीक है। Please repeat point number six, six point, ठीक है, सिक्स पॉइंट फिर से रिपीट कर देता हूं, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो सिक्स पॉइंट क्या बोलते हैं, यहां तक क्लियर हो गया सबको, ठीक है। सिक्स पॉइंट में एक बार, चलिए एक बार ना मैं अलग से बता देता हूं, यहां बता देता हूं, ठीक है, प्रॉपर्टीज पर बाद में आते हैं। सिक्स पॉइंट एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। तो सिक्स पॉइंट क्या बता रहा था कि मेरे पास एक चार्ज है, मेरे पास एक चार्ज पार्टिकल है, राइट। अगर ये चार्ज पार्टिकल दोस्त रेस्ट पर है, अगर ये चार्ज पार्टिकल रेस्ट पर है तो ये अपने आसपास एक इलेक्ट्रिकल फील्ड, इलेक्ट्रिकल फील्ड डेवलप करेगा, ठीक है। अगर एक चार्ज पार्टिकल रेस्ट पर है तो अपने आसपास एक इलेक्ट्रिकल फील्ड डेवलप करेगा, ठीक है। दूसरा क्या है, अगर एक चार्ज पार्टिकल, अगर एक चार्ज पार्टिकल मोशन में है, मोशन में है सच दैट जो उसका जो मोशन है वो अनएसेलरेटेड है। अनएसेलरेटेड मतलब एसेलरेशन नहीं हो रहा, अनएसेलरेटेड मोशन मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी, राइट। अगर उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है तो क्या करेगा ये, अब ये electric field भी डेवलप करेगा अपने आसपास, प्लस मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप करेगा, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप करेगा। थोड़ा सा रिलेट करो दोस्त, आपने नहीं पढ़ रखा कि अगर एक चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है, जैसे ही चार्ज पार्टिकल मूव किया तो इलेक्ट्रिसिटी बन गई, इलेक्ट्रिसिटी कहीं पे फ्लो कर रही है तो पास में क्या मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनती थी? बताओ, दसवीं के वो सब चीजें याद करो कि एक करंट कैरिंग वायर के आसपास एक electric field डेवलप होती थी, बोलो होती थी कि नहीं होती थी? यहीं से तो हो रही है, आ रही है बात समझ? तो क्या लिख दिया मैंने, बस सीधी सी बात है। अब अगला थोड़ा सा आप लोगों को नया लगेगा कि अगर एक चार्ज पार्टिकल है और वो एसेलरेट कर रहा है, राइट, मतलब इसकी वेलोसिटी नॉन यूनिफॉर्म है, नॉन यूनिफॉर्म है, राइट, एसेलरेट कर रहा है, उसकी स्पीड बढ़ती जा रही है टाइम के साथ साथ, तब वो इलेक्ट्रिकल फील्ड भी होगी उसके आसपास, मैग्नेटिक फील्ड भी होगी, at the same time electromagnetic field भी होगी। देखो यही तो था, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। क्लियर है सर? अब क्लियर हो गया सबको ये वाला पॉइंट? चलिए, right, so that was six point. Six point is rather very very important, right. चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ जाएँ दोस्त। चलिए अब बात आ जाती है हमारी प्रॉपर्टीज ऑफ electric charge की। यहीं पर हम क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज भी पढ़ेंगे, राइट। अभी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े हैं, ठीक है। चलिए अब if the size of charge particles is very very small, generally ना अभी अभी जितना भी ये पढ़ोगे हम चार्ज को एक पॉइंट ऑब्जेक्ट कंसीडर करते हैं, राइट। अगर यहाँ पे एक प्लस क्यू चार्ज है तो हम इसको पॉइंट चार्ज कंसीडर करते हैं। आपने basically unit and dimension chapter में, sorry motion in straight line में पढ़ रखा होगा किसको हम पॉइंट चार्ज कंसीडर करते हैं, जब उसके बीच का डिस्टेंस रिलेटिवली बहुत ज्यादा होता है as compare to its size, right. तो डिस्टेंस अगर ज्यादा है एज कंपेयर टू साइज, तो यहाँ पर भी वही बात है। तो इसका जो डिस्टेंस है between them is very very large as compare to their size, so we can consider them as point charges. तो इनको पॉइंट चार्जेस बोल देते हैं, ठीक है। In addition to being positive and negative, the charges have the following properties. अब कुछ प्रॉपर्टीज हमें समझनी है चार्ज की, ठीक है।
प्लीज। हाँ जी, डेरिवेशंस भी कराएंगे, डेरिवेशंस भी कराएंगे, तभी मैं बोल रहा हूं ना दोस्त, it is not a crash course. पूरे 140 दिन में आपकी NEET Physics अच्छे से होने वाली है, जिसमें हर चैप्टर को कम से कम 5 दिन दिए जाएंगे, राइट। चलिए अब मैंने क्या बताया, charge is a scalar quantity. Scalar quantity है ना भैया, तो स्केलर क्वांटिटी अगर है और मुझे एडिशन करना है, दो चार्जेस को ऐड करना है, तो मैं नॉर्मल मैथ्स वाला एडिशन करूंगा। मैं 5 न्यूटन इन ईस्ट और 5 न्यूटन इन वेस्ट को डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकता ना, वो तो चलो जीरो हो जाएगा, बट समझ रहे हो ना, फोर्सेस को मैं डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकता, बट चार्जेस को मैं डायरेक्ट ऐड कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, इनका डायरेक्शन, इनका मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन नहीं है। Additivity of charges is the property by virtue of which the total charge of a system is obtained by simply algebraically adding all the charges. जो नॉर्मल अलजेब्रा, मैथ्स में नॉर्मल अलजेब्रा ऐड करते थे ना, प्लस टू प्लस फाइव, वही करना है, ठीक है, या टू माइनस फाइव नेगेटिव है तो वैसा, ठीक है। In a system contains 2 point charges इतने, then the total charge on the system is obtained by simply adding it, right? तो अगर Q net is Q1 plus Q2, right? एक चा-, एक बॉडी है, राइट, आइसोलेटेड बॉडी की यहां पर बात की जाती है, राइट, मतलब आइसोलेटेड, अलग से तन्हा कहीं पर बैठी हुई है, ठीक है। तो यहां पर बेसिकली उसको कर, क्या करना है आपको, बस उसको ऐड या सब्सट्रैक्ट करना है नॉर्मली, क्योंकि डायरेक्शन का कोई लेना देना है ही नहीं। क्लियर है दोस्त, सबको क्लियर हो गया यहां तक? बहुत सही। अगला, चार्जेस कंजर्व्ड। चार्ज जो है वो कंजर्व्ड रहता है, as in the total charge on an isolated system is conserved, right? तो ये अपने आप को मतलब बेसिकली चार्ज का ट्रांसफर हो सकता है, it can be transfer from one body to another, but it will be conserved. कहने का क्या मतलब है, मेरे पास यहां पर दो बॉडीज हैं, एक पर है प्लस वन कूलम, एक पर है टू कूलम चार्जेस, ठीक है, और ये एक आइसोलेटेड सिस्टम का पार्ट है, ठीक है, एक आइसोलेटेड सिस्टम का पार्ट है। मैंने कुछ किया, इसके अंदर चार्ज ट्रांसफर किया, ठीक है, चाहे मैं अभी, अभी हम पढ़ेंगे कि कैसे ट्रांसफर किया, बट मान लो कोई एक तरह से ट्रांसफर किया कि इन सच अ वे ऐसा ट्रांसफर किया कि दोनों में चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट हो गया। ध्यान दीजिए, चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट हो गया। अब यहां पर भी 1.5 कूलम आ गया, यहां पर 1.5 कूलम आ गया, यहां पर भी 1.5 कूलम आ गया। मैंने कुछ किया, ठीक है, मान लीजिए टच करके, एकदम टच करके छोड़ दिया, कंडक्शन से चार्ज किया, ठीक है, तो Q1 plus Q2 by 2, अभी पढ़ेंगे वो कैसे होता है Q1 by Q2 plus 2, but ऐसा हो गया, ठीक है, ये कुछ भी हो सकता था, मान लो ये 0 हो जाता, वो 3 हो जाता, कुछ भी हो गया। अब कहने का क्या मतलब है कि यहां पर इस बॉडी का नेट चार्ज कितना है, 3 कूलम, अभी भी नेट चार्ज कितना है, 3 कूलम, तो चार्ज कंजर्व रहता है, चार्ज लॉस्ट नहीं होता या ज्यादा नहीं बन जाता। It can't be greater than 3 coulomb, it can't be less than 3 coulomb, that is what it simply means, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़े। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, इसको अच्छे से समझते हैं। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का मतलब क्या है? मान लीजिए आपको ना आपको आपकी मम्मी ने बोला कि बेटा बाहर जाओ, बाहर से एप्पल्स लेकर आओ, एप्पल्स लेकर आओ, ठीक है, एप्पल्स लेकर आओ। आप गए बाहर, ठीक है, अब एप्पल्स लेने गए आप, अब आपको कितने एप्पल्स मिल सकते हैं, कितने एप्पल्स मिल सकते हैं बाहर से, बताओ। क्या आपको, अब आपने बोला कि यार मैं इक्वेशन बनाता हूं, आपके, अ, घर पे बहन बैठी थी, आपके घर पे बहन जो बैठी थी उसने बोला कि यार मैं एक इक्वेशन बनाती हूँ कि मेरा भाई कितने एप्पल्स लेकर आएगा, ठीक है, तो क्या मेरा भाई एक एप्पल लाएगा, दो लाएगा, तीन लाएगा, साढ़े तीन लाएगा, चार लाएगा या पांच लाएगा? बताओ इसमें से कौन सा बिल्कुल ही गलत है? वो तो हो ही नहीं सकता। बताओ कौन सा बिल्कुल ही गलत है? ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना भैया, ये तो बिल्कुल गलत है। साढ़े तीन एप्पल कौन दे देगा भैया उसको? आधा खा के आएगा रास्ते में, वो अलग बात है, दुकानदार उसको साढ़े तीन तो नहीं दे सकता। बोलो हाँ या ना, right? So this is not possible. तो कहने का क्या मतलब है कि the number of apples that her brother can bring from the market is quantized, right? उसकी एक फिक्स क्वांटिटी होगी, राइट? या वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, and so on and so forth. तो अगर उसकी सिस्टर एक फॉर्मूला बनाती है कि मेरा भाई कितने एप्पल्स लाएगा, राइट, तो क्या हो सकता है? वो बेसिकली क्या हो सकता है? मिनिमम एप्पल कितना होगा? एक मिनिमम एप्पल एक होगा, उसको बस एन से मल्टीप्लाई कर दो, n can be one two three four five six, यही होगा ना। आ रही है बात समझ? मिनिमम इतना होगा। सबको इतनी बात समझ आई? नोटेड सर, बहुत सिंपल है, राइट। सिमिलरली अब आपको पता है, अब आपको पता है कि जो चार्ज है, मिनिमम चार्ज जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है वो है वन इलेक्ट्रॉन। इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट जो कर सकता है वो है वन इलेक्ट्रॉन। अब अगर मैंने बोला कि किसी बॉडी पर चार्ज बताओ कितना होगा, so that would be nothing but integral number of charge on electron, plus minus लगा दो क्योंकि वो पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव। तो ये this is what is called the quantization of charge, कि charge on any body can only be in integral multiple of charge on one electron. किसी बॉडी से आधा इलेक्ट्रॉन कभी भी नहीं जाएगा, आधा इलेक्ट्रॉन इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट ही नहीं करता। आ रही है बात समझ? आधा इलेक्ट्रॉन इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट ही नहीं करता, राइट। तो ये यहां पर बताने की कोशिश की गई है। सबको चमका? आधा इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकता, वन इलेक्ट्रॉन हो सकता है, टू इलेक्ट्रॉन हो सकता है, and so on and so forth. मतलब ये जो नंबर है वो एक इंटीजर होगा, वो एक मतलब वन टू थ्री फोर ऐसे। आ रही है बात समझ? ये एक फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, वन बाई टू नहीं हो सकता, वन बाई थ्री नहीं हो सकता। क्लियर है? So that is what is called quantization of charge. तो कहने का मतलब Q is equal to plus minus N E, where N is equal to 1 2 3, any positive और negative integer, and E is the basic unit of charge, 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb.
ठीक है, charge is said to be quantized because it can only have discrete values rather than arbitrary value. तो आर्बिट वैल्यू नहीं हो सकती, ठीक है। A particle can have a charge of plus ten E और minus six, uh, minus, uh, six E, it can not have three point five seven E, ये नहीं हो सकता। आ गई सबको बात समझ? एनी डाउट स्टिल नाउ? हाँ जी, नोट्स अवेलेबल होगा टेलीग्राम पर, ठीक है, टेलीग्राम पर इसके नोट्स अवेलेबल होंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको कहां पर मिल जाएगा? डिस्क्रिप्शन में। बढ़े आगे, चलिए अगला एक चीज यहां पर प्लीज नोट कर लीजिए कि चार्ज वन ई से नीचे एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता, ये स्टेटमेंट गलत है। समझो मैं क्या बोल रहा हूं, चार्ज जब ट्रांसफर कर रहे हैं यहां से यहां, तो it has to be a free electron, right? Free होना चाहिए ना ये चार्ज, तभी तो ये ट्रांसफर होगा। आप फ्री नहीं हो, आप किस ऐसे थोड़ा ना घर पे किसी के पार्टी आप चले जाओगे, आप बोलोगे ना भैया मैं नीट की तैयारी कर रहा हूं, मैं फ्री नहीं हूं। तो it has to be free, it has to be individually getting, मतलब एक तरह से ये अलग से एग्जिस्ट करता है कि नहीं, इन, मतलब इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है कि नहीं, ये बात है। तो जब मैं एक चार्ज को ट्रांसफर कर रहा हूं, it has to be independent, वो किसी के साथ जुड़ा हुआ है तो कैसे ट्रांसफर होगा, तो it has to be independent. तो मैं बोल रहा हूं इंडिपेंडेंट आपका वन ई ही हो सकता है, तो वन ही आएगा या जाएगा। बट कोई बोले कि can charge less than one E exist, yes they can exist, but not independently. आ रही है बात समझ? वन ई से नीचे भी चार्ज एग्जिस्ट कर सकता है, बट नॉट इंडिपेंडेंटली, ठीक है। The protons and neutrons, the protons and neutrons are a combination of things called quarks. अब क्वार्क्स पर चार्ज क्या होता है, देखो one by three E plus minus one by three E plus minus two by three, fraction में चार्ज एग्जिस्ट करता है, बट क्या ये इंडिपेंडेंटली आप इसको निकाल सकते हो? नहीं, राइट। तो isolated quarks can not be observe, मतलब इनको आइसोलेट नहीं कर सकते, right. But quantum of charge is still E, right. तभी हम बोल रहे हैं कि एक क्वांटम ऑफ चार्ज को हम ई ही बोलेंगे, इससे नीचे हम नहीं जा सकते, ई से नीचे हम नहीं जा सकते, उसको डिवाइड नहीं जा सकते। इज दैट क्लियर? बताओ दोस्त, समझ आ गया? समझ आ गया क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, राइट? तो आपको बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, कहीं से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। अब एक क्विकली एग्जांपल करो इन्हीं प्रॉपर्टीज पे जो अभी तक हमने किया है। पहला, what is the total charge on a system containing five charges. अब इस पर पांच चार्ज हैं, राइट, और आर्बिटरी यूनिट में मतलब, अ, इनमें पांच चार्ज हैं, टोटल चार्ज क्या होगा? अब आपको बस ये पता होना चाहिए कि charge is a scalar quantity, इसमें एडिशन और सब्सट्रैक्शन कैसे होता है, नॉर्मल, इसका एडिशन और सब्सट्रैक्शन कैसे होता है, नॉर्मल एडिशन और सब्सट्रैक्शन की तरह। तो Q क्या हो जाएगा इस पर, Q नेट कितना हो जाएगा, plus one plus two Minus three plus four minus five, तो one two three four five six seven, seven minus eight, यही हो जाएगा। बताओ तो कितना हो जाएगा? माइनस वन। क्लियर है? तो minus one would be the net charge on this body. Just give me one minute. ठीक है, चलिए, तो माइनस वन क्या हो जाएगा? इन द सेम, अब यूनिट नहीं बताया, कूलम नहीं बताया, समझ रहे हो? मैंने यहाँ पर कूलम क्यों नहीं लिखा? क्योंकि यहाँ पर कूलम नहीं दे रखा था, कोई भी बोल दिया एनी, एनी आर्बिटरी यूनिट, राइट, कोई भी यूनिट है, बट फाइनल आंसर यही होगा। ठीक है, यस सर, क्लियर, बहुत बढ़िया। सम कर देना है सब। सेकेंड क्वेश्चन, हाउ मेनी, अब इसी तरह से ना गाइस पूरी Physics आपकी कंप्लीट होने वाली है इन डिटेल्ड मैनर, जंप नहीं कर रहे वन शॉट्स में जैसे करना पड़ता है ना, डिटेल्ड मैनर में हर छोटे से छोटा टॉपिक बताया जाएगा 140 दिनों में, कंबाइंड फॉर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ। 140 दिन में इलेवेंथ के भी चैप्टर्स हैं, ट्वेल्थ के भी चैप्टर्स हैं। How many electrons are there in 1 coulomb of negative charge, right? 1 coulomb of negative charge मतलब Q is equal to N E, आप सबको पता है, राइट? अब ये पूछ रहा है how many electrons are there in 1 coulomb, तो Q की वैल्यू आपको कितनी दे दी गई दोस्त? Q की वैल्यू दे दी 1 कूलम, राइट? और ये क्या है? ऑफ अ नेगेटिव चार्ज, मतलब ये माइनस है, ठीक है। तो N क्या हो जाएगा? N is equal to Q divided by E, right? तो बेसिकली क्या हो जाएगा, Q की जगह मैं क्या लिख दूंगा, 1 डिवाइडेड बाय E कितना होता है, 1.6 into ten raise to the power minus nineteen. आ रही है बात समझ? ये भी आपको याद कर लेना चाहिए वैसे तो। ये फाइनली कितना हो जाएगा, 1 by one point six into ten raise to the power nineteen electrons, correct. तो 1 कूलम के अंदर इतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर आप इसको करोगे, राइट, तो यहां पर, अ, एक इसको दे दो तो ये हो जाएगा ten by one point six into ten raise to the power eighteen. इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका ये फाइनल आंसर आ जाएगा 6.25, ठीक है। तो 6.25 into ten raise to the power 18 electrons किसमें है, 1 कूलम में। 1 कूलम में इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट। 1 कूलम में इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं। सबको चमका के नहीं, बहुत सिंपल था, राइट। एक ही फॉर्मूला यूज करना है। नोटेड सर, चलिए ठीक है, चलिए क्लियर हो गया, ठीक है। अब नेगेटिव था तो उससे कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, मतलब the negative charge is due to the presence of excess of electrons, right. तो हमें बस मैग्नीट्यूड की बात है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही पूछे, तो यहां से आपके निकल जाएंगे। अगला सवाल कर लेते हैं।
अब a sphere of lead of mass 10 grams has net charge of this, तो Q कितना है? Minus two point five into ten raise to the power minus nine coulomb, ठीक है। तो Q की वैल्यू ये दे दी गई। फाइंड द नंबर, पहला सवाल करते हैं, find the number of excess electrons on the sphere, right. Excess electrons पूछा है, तो हम जब भी कुछ निकाल रहे हैं तो हम आइडियली तो एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स ही निकाल रहे हैं ना। सोचो, हम ने-, उस पे एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स ही तो निकाल रहे हैं कि नेट कितने एक्सेस उस पर हैं इलेक्ट्रॉन्स, राइट। हम उसके अंदर तो नहीं घुस रहे कि भैया एक्चुअली लेड के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं जो उसको कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, राइट। हम तो एक्सेस, जब भी हम एक चार्ज की बात करते हैं तो वो नेट चार्ज की बात कर रहे हैं, तो हम एक्सेस ही निकाल रहे हैं। तो Q is equal to N times E में जो N है वो एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स की बात की जा रही है, राइट। तो N कितना निकल जाएगा, Q divided by E, मतलब minus two point five into ten raise to the power minus nineteen divided by one point six into ten raise to the power minus nineteen. बोलो हाँ या ना? ठीक है, इतनी बात सबको समझ आ रही है 1.3 क्वेश्चन की? बताओ, ठीक है। ओ सॉरी सॉरी, ये माइनस नाइन है, my bad, this is minus nine ना, मैंने मैं अभी काटने वाला था इन दोनों को, ये माइनस नाइन है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा दोस्त, 2.5 डिवाइडेड बाय 1.6 इंटू ये ten raise to the power 19 ऊपर चला जाएगा और उसमें से ten raise to power minus ten हो जाएगा ना, यहाँ पर ten raise to power minus ten हो जाएगा, बताओ। तो ये आ जाएगा आपका कुछ 1.5 something into ten raise to the power minus ten electrons are excess. आगे बात समझ, इतने एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स हैं, इतने इलेक्ट्रॉन्स आपके एक्सेस में हैं, क्लियर है। This many is the excess electrons. देखो ये एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब बेसिकली अब यहां पर चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन लिख लिया और यहां पर टोटल चार्ज उसमें था, तो इतने एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके। साइन वाइन में कंफ्यूज मत हुआ करो, राइट। सीधी सी बात है, ई की वैल्यू आपको पता है, नीचे इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रखी है और इलेक्ट्रॉन्स ही मूव कर रहे हैं, तो आपको माइनस ही लेना है यहाँ पर, बस। क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़े तो 1.56 point five six into ten raise power ten electrons. अगले सवाल में क्या पूछा गया है? अगले सवाल में क्या पूछा गया है? अगला पूछा गया है how many excess electrons are per lead atom. एक लेड एटम पर कितने एक्सेस इलेक्ट्रॉन है? अभी आपने कितने निकाले? अभी ये जो आपने निकाले एक्सेस इलेक्ट्रॉन, ये 10 ग्राम लेड में है, ठीक है, ये 10 ग्राम लेड में है। अब ये बोल रहा है एक एटम में कितने एक्सेस हैं, ठीक है। अब आपको यहां पर क्या दे दिया, the atomic number of lead is 82 and the atomic mass is 207। तो एटॉमिक मास कितना है, 207 ग्राम पर मोल, राइट। तो 1 कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा one by two zero seven mole. तो यहां पर कितने ग्राम की बात कर रखी है, दस, तो ये हो जाएगा ten divided by two zero seven mole. और एक मोल में कितना हो गया, एवोगैड्रो नंबर, राइट। अब एवोगैड्रो नंबर याद है सबको, थोड़ा थोड़ा केमिस्ट्री याद है, six point zero two into ten raise to the power, बताओ समझ आ रहा है सबको, किसको समझ नहीं आ रहा है? ठीक है, तो ये इंटू टेन रेज पावर ट्वेंटी थ्री, ये टोटल एटम्स निकल जाएंगे आपके, ठीक है, ये टोटल एटम्स निकल जाएंगे। आ रही है बात समझ? तो ये टोटल एटम्स निकल गए। अब आपको पता है कि एक्सेस चार्ज कितना है, इतना, तो एक्सेस चार्ज आपको पता है कितना है, one point five six into ten raise to the power ten electrons का एक्सेस है। और एक एटम पे पूछा, इतने एटम्स पर उतना एक्सेस है, एक पे कितना होगा, वो डिवाइडेड बाई ये कर देंगे तो एक एटम पर आ जाएगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली इसको डिवाइड कर देना है किससे, ये जो आपका निकलेगा। बताओ हाँ या ना, बताओ कितने बच्चों को चमका, आ गई बात समझ? तो ten by two hundred seven into this, इतने एटम्स आ जाएंगे आपके पास, कर लेना कैलकुलेशन बेसिक, ठीक है। तो ten by this into this इतने एटम्स आ जाएंगे, तो इतने एटम्स आपके पास निकल गए, two point nine one into ten power twenty one, ठीक है। तो ये आ जाएगा two point nine one into ten to the power twenty two आ रहा है ना, ट्वेंटी टू, ठीक है, ट्वेंटी टू, ठीक है। और वो यहां से हो भी रहा है, एक दस इसको दे दो, लगभग लगभग भी देख लो, राइट, एक दस अगर इसको दे दो, रफली भी अगर आपको करना है, राइट, तो एक दस इसको दे दो, तो ये हो जाएगा sixty into ten, right, six hundred divided by two hundred, रफली तीन के पास आएगा, तीन के पास आ रहा है। ऐसे क्विकली करना होता है आपको नीट में, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसको फाइनली इसको इससे डिवाइड करना है, two point nine one, two point nine one into ten raise to the power twenty two, right, बस इतने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, देख रहे हो, इतने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। The total number of excess electrons per lead is this. Second step repeat कर दो, ये वाला स्टेप रिपीट कर दूं। इसने आपको ना, इसने आपको बोला, इसने आपको बोला कि ये जो एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स आपने निकाले ये एक एटम में कितने हैं, ये तो टोटल आपने दस ग्राम में निकाल दिए, एक एटम में कितने, तो आपने देख लिया कि भैया पहले दस ग्राम में कितने एटम्स हैं, आपने वो निकाल लिया। अब इसमें बेसिकली मैंने क्या यूज किया, आपको दे दिया कि two hundred seven grams are in one mole, right, तो two hundred seven grams in one mole, one gram in one by two seven, two hundred seven mole, दस ग्राम में कितना होगा, दस by two hundred seven into Avogadro's number, तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ एटम्स, राइट। तो इतने नंबर ऑफ एटम्स आ गए मेरे दस ग्राम में, राइट। अब दस ग्राम में इतने एटम्स हैं, टोटल मेरे पास एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स थे, यहां से निकाल लिया, ठीक है। अब वो कितने थे, वो सारे एटम्स में थे, एक एटम में कितना होगा, divided by number of atoms कर दो। आ गई बात समझ, बस यही किया है। क्लियर है दोस्त, बस यही किया है, सिंपल सा, राइट। चलिए अब आ जाते हैं आगे, राइट। अब करते हैं चार्जिंग के मेथड्स। तो उससे पहले एक बार क्विकली समझ लेते हैं कि what are conductors and insulators. Conductors and insulators क्या-क्या होते हैं, राइट। अब ये तो एकदम बेसिक सी चीज है, बट फिर भी समझ लो, ठीक है। चमका सर, चलिए, हाँ। The quantization of electrical charge is the property by virtue of it all the free charges are integral multiple of basic unit of charge. Q is equal to N times E. ये तो हमें पता ही है। नाउ अब कंडक्टर्स क्या होते हैं? The substances through which the electrical charges can flow easily, right? जिसमें electrical charges easily flow कर सकते हैं, राइट? इलेक्ट्रॉन्स इजीली आ जा सकते हैं, right? Like metal, human body, animal bodies, graphite, acids, all the are the examples of conductors. सीधी सी बात है, ये तो मतलब आप सिक्स क्लास से ही पढ़ते हुए आए हो, राइट। इंसुलेटर्स क्या होते हैं? The substances through which the electrical charges cannot flow easily, like glass, diamond, polystyrene, plastic, nylon, wood, mica, all are the examples of insulators. Basic आपको डिफरेंस पता है ना कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स का। अब कोई बोले कि सर वुड के पास भी तो इलेक्ट्रॉन्स हैं, कहने का ये मतलब है कि भैया वुड के पास भी तो इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्या ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इसको कंडक्टर नहीं बना सकते? इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन को फ्लो करा देंगे तो कंडक्टर हो जाएगा। सीधी सी बात यह है कि भैया इसके पास ना इलेक्ट्रॉन्स तो हैं, इलेक्ट्रॉन्स तो दुनिया में हर चीज के पास हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। मेटल्स के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं और फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही तो भैया मूव कर रहे हैं इधर से उधर, राइट। तो वही उसको कंडक्शन के लिए हेल्प कर रहे हैं, वही उसको कंडक्टर बना रहे हैं। तो यहां पर इलेक्ट्रॉन से ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स की बात की जा रही है। चलिए अब चार्ज करें कैसे दो बॉडीज को, ठीक है। मेथड्स ऑफ चार्जिंग, सबसे पहला is charging by rubbing, right. Rubbing से चार्जिंग कैसे करी जाती है, अब एक छोटा सा इसका सिमुलेशन देख लेते हैं। अब आपके पास एक बलून है और आपके पास एक वुलन जैकेट है, ठीक है। अब आपने देखा होगा, आपने वो कोम वाला भी एग्जाम्पल देख रखा होगा, राइट। एक आप, अ, स्केल लेते हो, उसको बाल से ऐसे करते हो और वो बेसिकली क्या होता है, उसके अंदर कुछ ना कुछ चार्ज इधर से उधर हो जाते हैं। अब कहने का क्या मतलब है, देखो सीधा सा मतलब ये है कि एक बलून है, क्या ये भैया न्यूट्रल है? बताओ क्या ये न्यूट्रल है? जितने पॉजिटिव उतने नेगेटिव, जितने पॉजिटिव उतने, दोनों बॉडीज न्यूट्रल हैं। देखो बहुत अच्छी चीज है, दोनों बॉडीज न्यूट्रल हैं, किसी पे कोई चार्ज है ही नहीं। अब मैं रब करना स्टार्ट करता हूं इसको, जैसे आप रब करना स्टार्ट करोगे क्या होगा, चार्ज ट्रांसफर होता क्यों है भैया? चार्ज बैठा था, फ्री इलेक्ट्रॉन बैठा था, ठीक है, आपने उसको थोड़ी एनर्जी दी, वो फुदकने लगा, ठीक है, वो भागेगा एक जगह से दूसरी जगह। तो रबिंग से क्या होता है, हीट जनरेट होती है, तो उससे एनर्जी मिल गई। बोलो हाँ या ना? जब सर्दी लगती है तो हम ऐसे करते हैं कि नहीं हाथ को, राइट, और हाथ में गर्मी पैदा हो जाती है, तो क्या हो रहा है, रबिंग से क्या हो रहा है, अल्टीमेटली फ्रिक्शन, फ्रिक्शन से हीट जनरेट हो रही है, हीट जनरेट हुई तो मतलब इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो गए, वो भागने लगे इधर से उधर, राइट, यही चीज है। तो जैसे इसको मैं इस पर रब करूंगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स यहां से वहां जाने लग गए, ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या हो गया, मतलब वहां से इलेक्ट्रॉन्स यहां आने लग गए, देखो वहां वाले इलेक्ट्रॉन्स यहां आ गए, तो ये जब इलेक्ट्रॉन जंप करके यहां आ गए तो ये क्या हो गया, अब ये क्या हो गया दोस्त, ये नेगेटिव चार्ज हो गया, बचा हुआ पॉजिटिव हो गया, राइट। अब ये देखो क्या हो रहा है, अब ये इसको अट्रैक्ट करेगा, यही तो कुंभ करती है, क्या करती है, समझ आया कि नहीं? ठीक है, बस यही कुंभ में यही नहीं होता, अब ये अट्रैक्ट हो जाएगा, यही तो होता है। आपके पास कागज पड़े हैं, आपके पास स्केल पड़ा है, कागज भी बेचारा न्यूट्रल, स्केल भी न्यूट्रल, राइट। बट अभी आपने क्या किया, अभी बेसिकली आपने क्या किया कि अब आपको एक को चार्ज करना है, आपको स्केल को चार्ज करना है, आप क्या करोगे, ऐसे उसको रब किया, रब करने से क्या हुआ, उसके अंदर हीट एनर्जी हुई, इले-, जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो एक्साइट हो गए, अब इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो गए, वो वूल से इस पर चले गए, बेचारे यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, तो यहां पर नेट अब इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गई, कमी हो गई, तो नेट पॉजिटिव चार्ज, यहां पर आ गए तो नेगेटिव चार्ज। अब ये फाइनली इसको अट्रैक्ट करता है, चमका के नहीं बताओ, ठीक है, ब-, बिल्कुल सही है, ठीक है, क्लियर है, आ गई सबको बात समझ। So this is an example of charging by rubbing. When two bodies are rubbed together, some electrons from one body gets transferred to another body. The positive and negative charges appear on the bodies in the equal amount simultaneously due to the transfer of electrons. ठीक है, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से यहां पर चार्ज ट्रांसफर हो जाता है। ठीक है, तो कहने का यह मतलब है कि अगर मेरे पास एक बॉडी है और दूसरी बॉडी है, दोनों को रब किया, ठीक है, मान लो यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, यहां से इलेक्ट्रॉन्स निकले गए, तो इस पर चार्ज हो जाएगा प्लस एन ई, यहां पर हो जाएगा माइनस एन ई, चार्ज हो जाएगा ना। यहां से एन इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, जैसे बलून था, राइट, यहां पर वो बलून था और यहां पर क्या था, ये स्वेटर था, समझ रहे हो ना, यहां पर आपका एक स्वेटर था, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, स्वेटर से इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, राइट, तो अब इस पर नेट चार्ज कितना हो जाएगा, जितने निकले उसका वो प्लस एन ई, यहां पर माइनस एन ई। क्लियर हो गया कि नहीं? तो ये होता है चार्जिंग बाय रबिंग, ठीक है, इसको बोला जाता है चार्जिंग बाय रबिंग, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया charging by rubbing, right. Silk cloth को ग्लास से ऐसे रब किया तो ebonite rod on rubbing with the wool becomes negatively charged, making the wool positive charge. अब जो वूल है, राइट, वो पॉजिटिव चार्ज हो जाएगी और जो आपकी एबोनाइट रोड है वो नेगेटिव चार्ज हो जाएगी, राइट। अब इस तरह से जब आप रब करोगे, राइट, यहां एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर देगा। क्लियर हो गया, राइट। सिमिलरली सिल्क वाला एग्जांपल देख लो, ठीक है। अब सिल्क ने क्या किया, अब ग्लास रोड पर आपके सिल्क में एक इलेक्ट्रॉन्स आ गए, उससे इलेक्ट्रॉन्स चलेगा, ठीक है, एक लूज कर देगा, एक गेन कर देगा, बस। यहां पर ये अलग-अलग एग्जांपल्स भी थे क्या, ये देखो, अब अगर इसको मैं चार्ज डिफरेंस की बात करूं, रब किया, ये देखो बहुत ज्यादा रब कर दिया, तो देखो अब ये तो बहुत ज्यादा इस पर आ गए, राइट। जितना ज्यादा रब करोगे उतना ज्यादा हो जाएगा, क्लियर। अब ये चार्ज डिफरेंस है। ऑल चार्जेस की बात करें तो अब मैंने इसके इतना रब कर दिया कि भैया इसके सारे इलेक्ट्रॉन्स मैंने इसको अपने पे ले लिए, ठीक है, बस यही है, क्लियर है। तो that is called charging by rubbing. अगली बात करते हैं, अगली बात करते हैं चार्जिंग बाय कॉन्टेक्ट और कंडक्शन। अब इसका क्या मतलब है, इसको एक चुटकी के टाइम के लिए टक करके एक बार कॉन्टेक्ट कर देना होता है, राइट। कहने का सीधा मतलब यह है कि अगर मेरे पास दो स्फीयर्स हैं, समझो इस बात को, मेरे पास दो स्फीयर्स हैं, राइट, दो स्फीयर्स हैं। अब ये जो स्फीयर्स हैं ना दोस्त, यहां पर इस चैप्टर में जो हम पढ़ते हैं वो सेम शेप एंड साइज के होते हैं, राइट। अब मतलब मान लो इस पर अगर Q1 चार्ज है, इस पर Q1 चार्ज है, इस पर Q2 चार्ज है, आप इसको टच करके सेपरेट करोगे तो इन दोनों पर नेट चार्ज क्या हो जाएगा, Q1 plus Q2 divided by 2। समझ रहे हो, Q1 plus Q2 divided by 2, right. मान लीजिए बिफोर टचिंग, बिफोर टचिंग दोनों पर चार्ज क्या था, मान लो दोनों पर चार्ज था 2 कूलम और 5 कूलम, ठीक है, या फिर सिंपली ले लेते हैं 3 कूलम, ठीक है, 2 कूलम और 3 कूलम। आफ्टर रबिंग क्या हो जाएगा, वो आफ्टर टचिंग क्या हो जाएगा, आफ्टर टचिंग क्या हो जाएगा इनका, मतलब ये तो उस पे भी 2.5 और उस पे भी 2.5, टोटल अभी भी कंजर्व्ड है, राइट, 5 ही है, बट ये ऐसा हो जाएगा। अब ये हो क्यों रहा है सोचो, जैसी मान लीजिए, मान लीजिए राइट, इस पर प्लस क्यू माइनस क्यू, अगर आप इसको ऐसे देखिए कि अल्टीमेटली अब क्या हो रहा है, यहां पर जैसे आपने इसको टच किया, राइट, जैसे ही टच किया, मान लो यहां पर ये पॉजिटिव ज्यादा था, ठीक है, मान लो इसको कुछ ऐसे देख लो कि मान लो इसके अंदर ये ऐसे थे दो ऐसा, ठीक है, और ये बेसिकली मान लो ये नेट पॉजिटिव था, इसके पास ये ऐसा सिचुएशन था, एक एक्स्ट्रा पॉजिटिव था, या फिर मान लेते हैं दो एक्स्ट्रा पॉजिटिव थे, ठीक है, और ये वाली बॉडी कुछ ऐसे चार्ज थी कि इस पर नेगेटिव ज्यादा थे, इस पर नेगेटिव ज्यादा थे, राइट। तो अब बेसिकली अब यहां पर हाँ ये कुछ ऐसे बॉडी थी, मान लो ये दो बॉडीज कुछ ऐसे, जैसे आपने इसको टच किया अभी क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट, ये जो एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब इस पर एक एक्सेस इलेक्ट्रॉन है, राइट, ये दोनों तो इसको न्यूट्रल कर देंगे, ये सारे इस पर एक एक्सेस इलेक्ट्रॉन है।
ये एक, एक एक्सेस इलेक्ट्रॉन यहां पर चला जाएगा, राइट, यहां पर चला जाएगा, इसको न्यूट्रल कर देगा। तो टच करने के बाद क्या हो गया, यहां पर एक, अब एक रह गया और यहां पर एक ये रह गया, ठीक है, दोनों का अल्टीमेटली अब इक्वल हो जाएगा ना, समझ लो कुछ इस तरह, मतलब इक्वल स्प्रेड हो जाएगा दोनों पर, राइट। फोकस कर लो गाइस, फोकस कर लो। सीधी सी बात ये है, ज्यादा अगर आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना, सीधी सी बात ये है कि दो इक्वल शेप के अगर बॉडीज हैं, राइट, एक पर चार्ज Q1 है, एक पर Q2 है, इसको टच करके सेपरेट करोगे तो दोनों पर चार्ज Q1 plus Q2 by two हो जाएगा नेट। बस यही है, सीधी भाषा में यही है। क्लियर हो गया? ठीक है, क्लियर है दोस्त? So that is charging by contact और conduction. Two conductors, one is charged and the other is uncharged. Bring the conductors in contact with each other. The charge, whether negative or positive, under the own repulsion will spread over both the conductors. Thus, the conductor will be charged with the same sign. This is called charging by conduction. अब इसमें एक सिंपल सा एग्जांपल ले लिया। अब बेसिकली मान लो एक चार्ज्ड है, मान लो चार्ज है तो मतलब इस पर कुछ एक्सेस ऑफ पॉजिटिव है, एक अनचार्ज्ड है, इस पर कुछ भी नहीं है। जब आप इनको टच करोगे, जब आप इनको टच करोगे तो अब ऐसा हो जाएगा, दोनों पे ऐसे दो दो पॉजिटिव हो जाएंगे। आ रही है बात समझ? That is charging by conduction, right. अब इसका जो एक्चुअल फील आपको आएगा ना वो अगले चैप्टर में आएगा कि ये हुआ क्यों, दोनों के पोटेंशियल्स इक्वेट हो जाते हैं। आ रही है बात समझ? तो वहां पर आप ये भी पढ़ोगे कि अगर इनकी शेप एंड साइज अलग-अलग है तब भी क्या होगा, राइट। तो इसका जो एक्चुअल रीजन है ये क्यों हुआ, राइट, इनके पोटेंशियल सेम हो गए, राइट। ये हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी के लिए बस इतना आप जान लीजिए कि इन दोनों के बीच के जो चार्जेस हैं, राइट, वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। कब? अगर सेम शेप एंड साइज हो। अगर सेम शेप एंड साइज नहीं हो तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। लास्ट आ जाता है चार्जिंग बाय इंडक्शन। अब चार्जिंग बाय इंडक्शन अपने आप में बहुत अच्छा, अ, वो है, राइट। अब इसका क्या मतलब है? बेसिकली आपने क्या किया, आपके पास एक न्यूट्रल बॉल थी, आपके पास एक न्यूट्रल बॉल थी। अब ये आपने कहां देख रखा होगा, आप ना अपने बेसिकली आप एक कूम ली, आपने ऐसे किया, ठीक है, आपने ऐसे किया। अब इसको भी ना मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं, आपको अच्छे से समझ आएगा। मान लो अब चार्जिंग बाय इंडक्शन क्या है, देखो अब आपने क्या किया, सबसे पहले रबिंग से इसको चार्ज किया, ठीक है। अब ये क्या हो गया भैया, इस पर हो गया, इस बॉडी पर नेट नेगेटिव चार्ज। अब बे-, वॉल बेचारी न्यूट्रल थी, अब मैं इसको यहां पर अगर लेके जाऊंगा, देख रहे हो क्या हो रहा है, देख रहे हो क्या हो रहा है, वॉल के इलेक्ट्रॉन्स दूर भाग रहे हैं, इसको मैं टच भी नहीं किया मैंने, देखो दूर से ही ऐसे दूर भाग रहे हैं, समझ रहे हो? तो ए, एक होगा क्या, एक स्टेज पर ना, और ये एक स्टेज पर, अब देखो ये मतलब ये मैंने टच भी नहीं किया, ये कोई कंडक्शन वगैरह नहीं है, वॉल भी इंसुलेटर है, बट होगा क्या कि ये इलेक्ट्रॉन्स दूर भाग जाएँगे, राइट, और ये यहाँ पर आ जाएँगे। इस सिचुएशन में जो वॉल की हालत है उसको मैं क्या बोलता हूँ, पोलैरिटी। पोल्स डेवलप हो गए, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। आ रही है बात समझ? पोल्स डेवलप हो गए, इधर पॉजिटिव उधर नेगेटिव। क्या ये न्यूट्रल है अभी भी? बिल्कुल न्यूट्रल है। Net charge on the wall तो अभी भी सेम ही है ना दोस्त, समझो। यहां पर क्या ये न्यूट्रल रह गई? नहीं, क्योंकि यहां पर एक्सेस हो गए। बट यहां पर क्या है ये? ये अभी भी वॉल न्यूट्रल है, वॉल अभी भी न्यूट्रल है। अब मैं क्या करूं, यहां के इलेक्ट्रॉन्स को अर्थिंग दे दूं, राइट, यहां को अर्थिंग दे दूं, तो अब वॉल आपकी पॉजिटिव चार्ज हो जाएगी। यही आपका चार्जिंग बाय इंडक्शन है, ठीक है। अब चार्जिंग बाय इंडक्शन आपको क्या बोल रहा है कि एक आपके पास बॉडी थी जो कि न्यूट्रल थी, ठीक है, जो कि न्यूट्रल थी, राइट, इसके अंदर एक सेकेंड, ठीक है, न्यूट्रल थी, इसके अंदर वेट, एक दो तीन चार, ठीक है, सिमिलरली एक दो तीन चार ऐसे थे। अब मैं क्या किया, मैंने यहां पर एक नेगेटिव चार्ज ऑब्जेक्ट को ले आया, तो ये इलेक्ट्रॉन्स इससे रिपेल हो गए, राइट, तो अब ये रीडिस्ट्रीब्यूट हो गए, ये पोलराइज हो गई रो। अब देखो क्या हुआ, अब बेसिकली क्या हो गया, ये नेगेटिव दूर भाग गए, ठीक है, और ये पॉजिटिव इसको अट्रैक्ट करने लगे, ठीक है, अट्रैक्ट करने लगे। अब ये जो बॉडी हो गई ना, ये पोलराइज हो गई। आ रही है बात समझ, right. It is a charge body. If a charge body is brought near an uncharged body, then one side of the neutral body closer to the charged body becomes oppositely charged while the other becomes similarly like this. आ रही है बात समझ? अब ये पॉजिटिव की तरह ले लो, आप ये पॉजिटिव ले आए तो यहां पर नेगेटिव हो गया, यहां पर पॉजिटिव हो गया, राइट। अब यहां पर नेगेटिव हो गया सारा, यहां पॉजिटिव। अब इसको आप अर्थ से अगर कनेक्ट कर दोगे तो ये वाला सारा चार्ज आपका न्यूट्रल हो जाएगा, तो नेट इस पर नेगेटिव चार्ज बच जाएगा। आ रही है बात समझ? So this is called charging by induction. Clear हो गया दोस्त? ठीक है, हो गया क्लोज, कंप्लीट। चलिए, so that is called charging by induction. तो तीन मेथड ऑफ चार्जिंग आज हमने पढ़ लिए। फर्स्ट और, uh, बाकी properties of charge. First charging by conduction. Charging by conduction क्या होता है? दो कंडक्टर्स हैं, टक करके एक बार कर दिया, राइट, दोनों में चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। कब? जब दोनों की शेप एंड साइज सेम हो। आगे इसका आंसर पढ़ेंगे हम सेकंड चैप्टर में, पोटेंशियल सेम हो जाता है, राइट। दूसरा क्या, चार्जिंग बाय फ्रिक्शन। फ्रिक्शन में क्या हो रहा था, हीट एनर्जी बन रही थी, एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो गए, एक जगह चले गए, वापस डेफिशिएंसी रह गए।
तीसरा क्या है, चार्जिंग बाय इंडक्शन। इंडक्शन में इंड्यूस हो रहा है, मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, एक न्यूट्रल बॉडी आराम से शांत बैठी थी, उसके पास एक वो वाली बॉडी आ गई, एक चार्ज बॉडी आ गई। अब यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स का मन ललचा गया, ठीक है, अब वो वहाँ पर अट्रैक्ट होने लगे, वो दूसरे बचे हुए मतलब रिपेल होने लगे, राइट। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ये रिपेल हो गए, पॉजिटिव अट्रैक्ट हो गए, तो यहाँ पर बॉडी क्या हो गई, पोलराइज हो गई। इस टाइम पर पोलराइजेशन का क्या मतलब है कि भैया एक एंड पर पॉजिटिव हो गया, एक पे नेगेटिव हो गया, एज अ टोटल बॉडी अभी भी न्यूट्रल है। आ रही है बात समझ? नोटेड सर। एज अ वो अभी भी बॉडी क्या है, न्यूट्रल है, ठीक है। चलिए आ गई, और यहाँ पर टच किया भी नहीं है, अभी भी गैप है। कांटेक्ट में तो टच किया, कंडक्शन में कांटेक्ट, तभी उसको कांटेक्ट बोलते हैं, इसमें टच किया, इसमें तो टच भी नहीं किया। चलिए अब करते हैं कुछ सवाल। So are you guys ready? 10 सवाल करते हैं and we'll end the class. आज का टॉपिक यही था, राइट। अब करेंगे अगली क्लास में, अगली क्लास में कूलम्स लॉ से स्टार्ट करेंगे। समझ आया? ऐसे ही आराम आराम से करेंगे, बट पूरा सिलेबस आपका 140 दिन में कंप्लीट कराएँगे। इंटेंशन ये है कि भैया कॉन्फिडेंस आना चाहिए। मेरा यहाँ पर खड़े होके ये काम नहीं हो सकता कि आपका बचा हुआ कॉन्फिडेंस भी मैं घटा दूँ, राइट। मेरी कोशिश ये है कि अगर आप NEET में 100 टारगेट कर रहे हो तो 120 आ जाएँ, 150 टारगेट कर रहे हो तो 160 आ जाएँ। And let me be very frank, अगर आपने ये 140 दिन मेरे साथ अच्छे से डेडिकेटेडली Physics पढ़ ली ना, 150 प्लस आपके इजीली आ सकते हैं। NEET is an exam where accuracy matters, it is not a difficult exam. Physics की मैं बात कर रहा हूँ, लिटरली पिछले 2-3 साल से हमने देखा है NEET एग्जाम में Physics का level is very easy to moderate, right. Just tough करेंगे, टफ करेंगे, टफ करेंगे में आप अपना कॉन्फिडेंस मत डाउन करो, नॉर्मल चीजें पढ़ो, जो जो मैं पढ़ा रहा हूँ सारी चीजें पढ़ो, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर्मुलेज मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ, राइट। यूट्यूब के ही माध्यम से, यूट्यूब में ही सारे फॉर्मुलेज आपके 140 दिन में हो जाने वाले हैं। अगर आपने अच्छे से राइट डेडिकेटेडली इसको फॉलो किया तो आपके 150 प्लस इजीली आ सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब फटाफट दोस्त क्या कर लेते हैं, 10 क्वेश्चंस लगाते हैं and then tata bye bye आज के लिए, मतलब अभी इस वाले के लिए, शाम को क्लासेस अभी भी हैं। पहला, one metallic sphere A is given positive charge, whereas the other identical metallic sphere B of exactly same mass is given equal amount of negative charge. एक को भैया मैंने पॉजिटिव चार्ज दिया और एक को मैंने नेगेटिव चार्ज दिया, ठीक है। A is given a positive charge and B is given a negative charge. Then अब मास पूछा है कि क्या चेंज होगा, क्या चेंज नहीं होगा, बताइए। अब देखो, mass of A and B remains equal, mass of A increases B. अब होता क्या है, किसी चीज को जब नेगेटिव चार्ज दिया मतलब इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स आए, किसी चीज को पॉजिटिव दिया मतलब इलेक्ट्रॉन्स निकले। अब पता है कि भैया इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल है, बट जीरो तो नहीं है, राइट। तो होगा क्या, जहाँ से इलेक्ट्रॉन्स निकले उसका मास डिक्रीज हो जाएगा और जहाँ से आए उसका मास इंक्रीज हो जाएगा। थ्योरेटिकली तो थोड़ा सा ही होगा बट होगा ना। तो होगा क्या, बी का mass will increase, mass of B increases. First का डी आंसर चमका के नहीं, फर्स्ट का डी आंसर, ठीक है। Just give me 1 minute.
चलिए अगले सवाल पर बढ़े, चलिए अगले पर बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? When 10 raised to the power 14 electrons are removed from a neutral metal sphere, then the charge on the sphere become. अब 10 raised to power 14 electrons निकाल दिए तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना दे रखा है भैया? N की वैल्यू दे रखी है 10 raised to the power 14, right? और चार्ज पूछा है, Q कितना होता है? N times E, मतलब 10 raised to the power 14 divided, uh, multiply by 1.6 into 10 raised to the power minus 19, ठीक है। तो कितना हो जाएगा दोस्त? 1.6 into 10 raised to the power minus 5। बताओ यही हो जाएगा ना? ठीक है, यही हो जाएगा ना कि कुछ गलत कर दिया? ठीक है, चलिए 1.6 into 10 raised to the power minus 5, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? 16 into 10 raised to the power minus 6, ठीक है, एक और डिवाइड कर दिया तो ये कितना हो जाएगा? 16 micro coulomb. Micro 10 raised power minus 6 होता है ना, तो आंसर क्या आ जाएगा? 16 माइक्रो कूलम। अब ऑप्शंस में दोनों है, प्लस और माइनस। अब इलेक्ट्रॉन्स निकले हैं, इलेक्ट्रॉन्स जब निकलेंगे तो नेट चार्ज कौन सा होगा? पॉजिटिव चार्ज, राइट? तो प्लस आ जाएगा आंसर आपका। सेकंड का A would be the right answer. आ गई बात समझ? A would be the right answer, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या पूछा जा रहा है? A conductor has 14.4 into 10 power minus 19 coulomb positive charge. तो चार्ज कितना दे दिया भैया? प्लस में 14.4 into 10 raised to the power minus 19 coulomb. The conductor has, अच्छा इलेक्ट्रॉन्स पूछ रहे हैं कितने एक्सेस में है, ठीक है। अब आपको पता है Q is equal to N E, N is equal to Q by E, ठीक है। तो Q कितना हो गया? 14.4 into 10 raised to the power minus 19 divided by 1.6 into 10 raised to the power minus 19. Divide कर लो, आंसर आ जाएगा। कितना आ रहा है दोस्त थर्ड का बताओ? तो 16 से कर लो, ठीक है। तो 144 डिवाइडेड बाय 16, 69 पे ही चला जाएगा, ठीक है, 9। तो 9 would be the right answer, 9 electrons. अब हाँ, अब ये एक्सेस में है कि क्या? अब इसके पास क्या है? पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव है तो मतलब इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी है, निकले ना तभी तो पॉजिटिव हुए, तो it has 9 electrons in short, ठीक है। तो थर्ड का आपका आंसर क्या हो जाएगा? 9 electrons in short, D answer होना चाहिए, ठीक है, D would be the right answer. तो बेसिक्स अगर क्लियर हैं तो सिंपल है। अब the charge on alpha particle is, अब अल्फा पार्टिकल सबको पता है क्या होता है?
किस किस को पता है अल्फा पार्टिकल क्या होता है? अल्फा पार्टिकल पर चार्ज क्या होता है बताओ? What is an alpha particle? बहुत सारे बच्चों को अल्फा पार्टिकल अगर नहीं पता होगा तो गलत हो जाएगा। See, alpha particle is this, जिसके अंदर दो प्रोटॉन्स हैं, दो न्यूट्रॉन्स हैं, ठीक है, दो प्रोटॉन्स हैं, मतलब दो प्रोटॉन्स जितना चार्ज है, मतलब प्लस टू ई का चार्ज है, ठीक है, प्लस टू ई का चार्ज है, तो मतलब कितना हो जाएगा, टू इंटू ई की वैल्यू कितनी होती है, one point six into ten raise to power minus nineteen, तो कितना हो जाएगा, three point two into ten raise to the power minus nineteen, तो three point two into ten power minus nineteen positive में ये चार्ज हो जाएगा, चमका, ठीक है। That is how you had to do this सवाल, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। क्विकली ऐसे ना हर जो हम ये वाले सेशंस लेंगे NEET in 140 Days, राइट, जो कि वन शॉट्स नहीं होंगे, वन शॉट भी कराता रहूँगा जैसे जैसे चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा for your, uh, revision, but generally जो हम ऐसे लॉन्ग लेंथ सेशंस लेंगे उसमें मैं क्वेश्चंस भी कराता चलूँगा लास्ट में, ठीक है। चलिए अगला, a body has minus eighty coulomb of charge, number of additional electron in it would be, obviously minus है तो एडिशनल ही होंगे, तो Q is equal to minus eighty into ten raise to the power minus six coulomb दे रखा है, ठीक है, कूलम दे रखा है। और अब Q is equal to N ही होता है, हमसे क्या पूछ रखा है, N पूछ रखा है ना, the additional, N is equal to minus eighty into ten raise to the power minus six divided by one point six into ten raise to the power minus nineteen. बताओ कितना होगा फिफ्थ का, what would be the answer, ठीक है, यहां से आप लिख लो minus eighty divided by sixteen into ten raise power minus six into ten raise to power minus eighteen. एक दस इसको दे दिया मैंने, ये फाइव हो गया तो हो जाएगा five into ten raise to the power, right, eighteen ऊपर चला जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ये माइनस ट्वेल्व, राइट, और ये माइनस में, मतलब बट इलेक्ट्रॉन्स पूछे हैं तो वो तो, आ, बस उसका नंबर पूछ रखा है ना, तो नीचे आपको माइनस लिखना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, तो ये माइनस और माइनस कैंसिल हो जाता, तो अल्टीमेटली five into ten raise to the power minus, कुछ गलत कर दिया क्या मैंने, कुछ तो गलत किया है मैंने, कुछ तो, अरे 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 ये क्या कर दिया मैंने, कुछ गलत किया है, वन पॉइंट सिक्स है ना, इंटू टेन कर रहा हूं मैं, सॉरी क्या कर दिया मैंने यहाँ पर, sorry my bad my bad my bad, अभी कर देता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर मैंने क्या किया, eighty divided by sixteen into ten raise to power minus six into ten, ऊपर ले गया ना, टेन सिक्सटीन कर दिया, into ten raise power minus nineteen, तो ये तो हो जाएगा भैया फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू, राइट, अब ये हो जाएगा ten raise to the power minus five into ten raise to the power eighteen, यही हो जाएगा ना, ten raise to the power minus five nineteen, क्या कर रहा हूं मैं, into ten raise to the power nineteen, तो कितना हो जाएगा five into ten raise to the power fourteen, five into ten raise to power fourteen, ठीक, क्लियर है।
गलत किया है, अब तो सही हो गया, सी करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलिए मैंने ये टेन रेज टू पावर में कुछ कुछ कर दिया था, आगे बढ़े, C would be the right answer. करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ध्यान से पढ़ो। Which of the following is correct regarding electrical charge. अब इलेक्ट्रिकल चार्ज के लिए इनमें से क्या चीज करेक्ट है? If a body is having a positive charge then there is shortage of electrons, बिल्कुल सही बात है, राइट। शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कब होगी? जब इलेक्ट्रॉन्स, अ, वो पॉजिटिव चार्ज कब होगी? जब इलेक्ट्रॉन्स की कमी होगी। If a body is having a negative charge then there is excess of electron, ये भी सही लग रहा है। Minimum possible charges are plus minus this, ठीक है, क्योंकि प्लस माइनस एन ही होता है, एन की वैल्यू 1 ही हो सकती है, तो मिनिमम चार्जेस इतने ही है। Charge is quantized, Q is equal to plus minus, ये तो सारी डेफिनेशंस ही लिख दी हैं यार, तो क्या होना चाहिए इसका आंसर बताओ? What do you think would be the right answer to question number six? बताओ। डी होगा ना, ऑल ऑफ दिस, सारे ही सही हैं, ऑल ऑफ दिस इज करेक्ट, ठीक है। चलिए अगले, अगले पे बढ़ते हैं। Seventh question, when a glass rod is rubbed with silk, ये मैंने आपको दिखाया भी था उसमें। Seventh, what do you think is the right answer? अब बेसिकली जब आप एक ग्लास रोड को सिल्क पर रब करते हो तो ग्लास रोड खुद पॉजिटिव हो जाती है और सिल्क को नेगेटिव कर देती है, ठीक है। ये दो तीन एग्जाम्पल्स हैं, ये मैंने आपको यहाँ पर जैसे बता भी रखे, ये लिख लीजिए। जैसे ग्लास रोड वाला यहाँ पर था, ठीक है, ग्लास रोड खुद पॉजिटिव हो जाती है, सिल्क को इलेक्ट्रॉन्स दे देती है, इलेक्ट्रॉन्स दे देती है नेगेटिव, ठीक है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? थ्योरेटिकली है। अ, कहाँ पर थे हम? हाँ, तो gives electrons to silk, B. Seventh का B would be the right answer. D होगा ना, ठीक है, उसका तो उस लास्ट वाले का डी है, इसका तो बी होगा। चलिए अगला सवाल, question number 8। A comb runs through one's dry hair attracts small bits of paper. This is due to 8th. What do you think is the answer? अब comb का वही वाला ये है, comb is a good conductor बन गई, पेपर पे लाई, न्यूट्रल बॉडी थी तो इंडक्शन, ठीक है। अरे कहाँ, C would be the right answer, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, अगला ninth question, when a positively charged body is earthened, electrons from the earth flow into it. मतलब अब बेसिकली एक आपके पास पॉजिटिव चार्ज बॉडी है, ठीक है, एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी है, अब इसको आपने अर्दन कर दिया, मतलब अर्थ से कनेक्ट कर दिया, अर्थिंग कर दी इसकी, राइट। तो अब क्या हो जाएगा, अब ये ये ध्यान दीजिए, कभी भी आप बॉडी को अगर अर्थिंग कर देते हो, राइट, अब ये पूरी बॉडी है, आपने इसको अर्थिंग कर दी, राइट, तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये पूरी न्यूट्रल हो जाएगी बॉडी, ये पूरी न्यूट्रल हो जाएगी, right. Whenever you earth something, earthing कर दी तो अब ये न्यूट्रल हो जाएगी, तो it will become uncharged, it will become uncharged, right. ये आपको ध्यान देना है, राइट। अगर आपने एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी को ऐसे कर दिया तो वो अनचार्ज हो जाएगी। क्लियर है?
ठीक है, so then electrons from the earth move to the body and it becomes neutral, uncharge हो जाएगी। ठीक है, लास्ट सवाल करते हैं and will be ending the class. Question number 10th, consider a neutral conducting sphere. A positive point charge is placed outside the sphere. The net charge on the sphere is. Consider a neutral conducting sphere, neutral conducting sphere, positive point charge is placed outside the sphere. एक प्लस पॉइंट चार्ज इसके बाहर डाल दिया। The net charge on the sphere is. अच्छा सवाल है, सोचो क्या होगा, बताओ। The negative, it's negative and distributed uniformly over the surface of sphere. Negative and appears only at the point of the sphere closest to it. Negative and distributed non-uniformly over the entire sphere और जीरो. बताओ क्या आंसर होगा 10th का। What do you think would be the right answer? अच्छा सवाल है, सोच के बताना। What do you think would be the right answer? Consider a neutral conducting sphere. Conducting sphere है और न्यूट्रल है, जितने पॉजिटिव हैं उतने ही नेगेटिव हैं। अब ये क्या हो रहा है? A positive point charge is placed outside the sphere. इसको मैंने बाहर डाल दिया ऐसे, right? The net charge on the sphere is, बताओ। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं नेगेटिव एंड डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली। देखो ये जो चीज हमने पढ़ी थी ना, नेट चार्ज की बात कर रहे हैं, ध्यान दो, नेट चार्ज, नेट चार्ज इसमें क्या होगा? अब इसमें, राइट, अब इसमें नेट चार्ज कितना है, समझो इस बात को, इसमें नेट चार्ज कितना है बताओ, इस वॉल पर नेट चार्ज कितना है बताओ। क्या इसके अंदर कुछ इलेक्ट्रॉन्स आए या गए? बिल्कुल नहीं, तो क्या होना चाहिए? जीरो। जीरो ही था ना पहले, न्यूट्रल था, राइट, तो नेट जीरो होगा। जब तक आपने इसको टच नहीं कर दिया, राइट, चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट, अभी तो क्या हो जाएगा, नेट चार्ज तो इस पर वही होगा ना, सबको बात आ गई समझ, जीरो होगा बस। यही आज की क्लास का सार था, ठीक है। So that was guys today's class, जिसके अंदर हमने लेसन 1 किया Electric Charges and Fields का, राइट। आशा है कि आपको अच्छा लगा होगा। We are on a journey to do complete physics in 140 days for NEET. आज था डे नंबर 2, राइट। तो अभी तक हमारा डे नंबर 1 हमने बेसिक मैथ्स एंड वेक्टर्स किया, डे नंबर 2 हमने अभी ये, ये वाला किया है, बेसिकली Electric Charges समझा है, राइट। 5 क्लासेस तक ये चलेगा, राइट, मतलब ये वाला चैप्टर, फिर नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, पोटेंशियल एंड फिर करंट और इस तरह से सारे, ठीक है। चलिए ठीक है, गलत हो गया, चलिए अब तो हो गया। चलिए, so that was it guys. जो जो बच्चे इसको बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देखेंगे, please make sure to like the session. अगर आपको अच्छा लगा और आप इस पॉइंट तक सेशन के आ चुके हो तो do consider to subscribe to our channel. हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं टू मेक श्योर कि यूट्यूब के माध्यम से आपकी नीट जर्नी का हिस्सा बन सके, ठीक है। So YouTube is a very free, uh, free platform, right, but मैं हमेशा बोलता हूं कि ये फ्री नहीं है, हम आपका टाइम यूज कर रहे हैं, राइट। तो अल्टीमेटली आपका खर्चा तो हो ही रहा है आपकी टाइम के बेसिस पर, वही चीज हमें मोटिवेट करती है कि यार आप आ रहे हो टाइम निकालकर, we better need to give some quality content for you, right. खाली टाइम पास नहीं करना है, right. We have to give quality content कि भले ही आपको लग रहा हो कि आप फ्री में पढ़ रहे हो, बट आपका टाइम यहाँ पर जा रहा है। नीट के लिए अभी मात्र 240 दिन रह गए हैं, जिसमें से 140 दिन हम आपसे डिमांड कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली हम आपसे टाइम डिमांड कर रहे हैं, but in result we will make sure कि आपकी Physics बहुत अच्छी हो जाए। So that is it guys, thank you very very much, will meet in the next class. Till then stay safe, stay healthy, bye bye.